साथियों नमस्कार, मैं Amit मिश्रा एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं अपने channel spreading knowledge with Amit में। मित्रों, उत्तर प्रदेश समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी के क्रम में जो जीएस सीरीज हम चला रहे हैं उसके अंतर्गत indian polity भारतीय राज्य व्यवस्था का ये क्लास सिक्स है, जिसमें आज हम उद्देश्य का प्रस्तावना या preamble, उद्देश्य का यानी जो हमारी भारत की संविधान की प्रस्तावना है जो पहले पृष्ठ पर लिखी हुई है, जिसमें सारा दृश्य दिया गया, अंदर क्या क्या है, क्या क्या चीजें हैं, वो एक छोटी सी चीज में समझा दिया गया है, वो समझाया गया है। उसे हम देखेंगे, उसमें मूल तत्व कौन से हैं, न्याय कितने प्रकार के हैं, समता कितने प्रकार की है, स्वतंत्रता कितने प्रकार की है, कहाँ से लिया गया है, कब कब सुधार हुए हैं, इसमें सुधार हो सकता है नहीं, ये सारे आज कंफ्यूजन दूर करूंगा। मित्रों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक अवश्य किया करें और बेल आइकन पे प्रेस करके ऑल पे सेलेक्ट कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। साथियों, भारत का संविधान बहुत ही लचीला संविधान और विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। हमारे देश का संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। तो यहां ध्यान देने योग्य एक बात है कि सबसे पहले संविधान लिखा है उस जैसे हम लोग किसी चीज की विषय सूची बनाते हैं, कोई जैसे हिंदी दिया गया है तो सबसे पहले एक चैप्टर दिया होता है विषय सूची, उसमें यानी पहला, पहला पार्ट कौन से नंबर पेज पे है, क्या है, ये सब एक तरीके से ये प्रतिबिंब है पूरे संविधान का प्रस्तावना, या जिसे हम उद्देशिका कह सकते हैं या प्रस्तावना कह सकते हैं या preamble कह सकते हैं, सभी नाम ये हमारी प्रस्तावना के हैं। इसको सूचित करता है, इंडिकेट करता है कि हमारे अंदर घुस के हम देखेंगे तो संविधान में है क्या क्या। तो ये सब, सबसे पहले हम इसको पढ़ते हैं कि ये है क्या। तो हमारे भारत की संविधान की जो उद्देशिका या प्रस्तावना या preamble है, अंग्रेजी में preamble कहते हैं या प्रस्तावना या उद्देशिका क्या है, ये देखें। हम भारत के लोग, यानी सभी भारतीय लोगों द्वारा ये स्वीकृत किया गया है, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता या समानता प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित कराने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, ध्यान रखना ये 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी मित, अब दूसरा भी दिया गया, संवत में दिया गया है, मित मार्ग शीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रम, यानी विक्रम संवत 2006 था तब को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। यानी ये हमारी कितनी अच्छी जो है प्रस्तावना है हमारे देश की। अब प्रस्तावना से तमाम क्वेश्चंस आते हैं, अक्सर सरल क्वेश्चंस हैं और हम लोग गलत कर बैठते हैं। देखिए मित्रों, तो सर्वप्रथम हम इसमें ये चीज देखते हैं कि हमें ये याद रखने हैं, जो मेन मेन पॉइंट हमने जो लाल किए हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये संविधान का कहीं भी आप कौन सी भी परीक्षा में बैठेंगे, चाहे छोटी परीक्षा हो, कभी कभार पूछ लिए जाते हैं। ये सजाने के लिए ही दे दिए जाते हैं। कभी कभार पीछे तो कई बार आया कि संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न अलग अलग दे दिए, सजाओ, क्रम में लिखो। तो इस तरीके से ये आपको ये नोट कर लेना है बढ़िया से। अब इस पे हम कुछ प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चंस कुछ बनते हैं, उन क्वेश्चंस को हम ध्यानपूर्वक देखेंगे। यानी प्रस्तावना की विषय वस्तु, प्रस्तावना की विषय वस्तु क्या है उसको हमने समेट के चार भागों में लिखने की कोशिश की है। मित्रों वीडियो को लाइक अवश्य करें, क्योंकि आप लाइक नहीं करते तो हमें इंप्रेशन नहीं मिलता। तो देखिए मूल तत्व, प्रस्तावना की विषय वस्तु, उसके अंतर्गत हमने चार तत्व रखे हैं, मूल तत्व, न्याय, स्वतंत्रता और समता। देखिए तो प्रस्तावना के अंतर्गत मूल तत्व कौन कौन से हैं? एक तो है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, संपूर्ण प्रभुत्व प्रभुत्व संपन्न। दूसरा क्या है? पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष। तीसरा हमारा है लोकतंत्रात्मक गणराज्य, यानी यही है हमारे संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, पंथ निरपेक्ष और लोकतंत्रात्मक गणराज्य, लोकतंत्रात्मक गणराज्य। यानी कि ये मूल तत्व है। हमारा देश कैसा है? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, संपूर्ण तरीके से संपन्न है ये। और ये पंथ निरपेक्ष है, ये किसी भी पंथ का समर्थन नहीं करता है। यानी हमारे देश का कोई संविधान में कोई धर्म नहीं है, यानी हमारे संविधान का कोई धर्म नहीं है। और ये लोकतंत्रात्मक है, इसकी मेन व्यवस्था क्या है? लोकतंत्र है और कुछ नहीं है। ये तीन चीजें इसके मूल तत्व हैं। उसके बाद इसमें न्याय की बात हुई है, दूसरे नंबर पर आता है न्याय। मित्रों न्याय, न्याय हमें दिखाई दे रहा है कि न्याय तीन तरीके का मिलेगा, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। हमारे देश के अंतर्गत हमें तीन तरीके का न्याय मिलेगा। कौन कौन तरीके का? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक।
सीधा सीधा पूछा जाता है कि हमारे संविधान में कितने तरीके का न्याय मिलता है, तो वो डायरेक्ट तीन ही उत्तर लगाना पड़ता है। स्वतंत्रता हमें कितने तरीके की दी गई है? स्वतंत्रता हमें पांच तरीके की दी गई है, एक दो तीन चार पांच। और कौन कौन सी है वो? तो नंबर एक पे है हमारा विचार, विचार की हमारी स्वतंत्रता है, हम अपने विचार कभी भी कहीं भी रख सकते हैं। नंबर दो है अभिव्यक्त यानी बोलने की स्वतंत्रता, अभिव्यक्त की स्वतंत्रता हमें है, अभिव्यक्त, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता हमें, हम कहीं भी अपनी कुछ भी बोल सकते हैं, लेकिन गलत नहीं बोल सकते हैं, स्पष्ट अपने विचार जो है उससे अपनी अभिव्यक्त भी कर सकते हैं व्यक्त। नंबर तीन है धर्म, नहीं विश्वास, विश्वास है, विश्वास की हमें स्वतंत्रता है, हम किसी पे कुछ भी विश्वास कर सकते हैं, चाहे हम राम को माने, चाहे रहीम को माने, चाहे अल्लाह को माने, चाहे किसी को भी कुछ भी यानी विश्वास हम उसमें रख सकते हैं। नंबर चार है धर्म, धर्म की भी स्वतंत्रता है, इसमें कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकता। अगर मैं हिंदू धर्म मान रहा हूं या सनातन धर्म मान रहा हूं तो कोई व्यक्ति हम पे जबरदस्ती प्रेशर नहीं डाल सकता, आप ये धर्म न मान के दूसरा नहीं डाल सकता है। नंबर पांच है उपासना, यानी कि हम किसी की भी कैसे भी पूजा कर सकते हैं, हमें कोई रोक नहीं है, उपासना की स्वतंत्रता। तो पांच तरीके की स्वतंत्रता हो गई। सीधा सीधा मैंने अपने जीवन में कई बार, हालांकि मैं अभी शिक्षक हूं, इससे पहले रेलवे में था, कई बार फेस हुआ हूं इस तरीके के क्वेश्चन को। हमारे देश में कितने तरीके की स्वतंत्रता है? तो विचार, अभिव्यक्त, विश्वास, धर्म और उपासना, पांच तरीके की स्वतंत्रता है। समता कितनी है, यानी समानता, समानता कितने तरीके की है? प्रतिष्ठा और अवसर दो तरीके की। समानता हमारे देश में है प्रतिष्ठा, अवसर और प्रतिष्ठा। प्रतिष्ठा नंबर एक और नंबर दो अवसर, यानी अवसर सबके लिए बराबर है। ये नहीं कि नहीं हमें अवसर ज्यादा मिलेगा आपको कम मिलेगा, ऐसा हमारे संविधान में कहीं नहीं लिखा है। सभी को बराबर अवसर है, सभी की प्रतिष्ठा का सम्मान रखा जाएगा। ऐसा नहीं है कि मोदी जी की ज्यादा, माननीय मोदी जी की ज्यादा प्रतिष्ठा हो और उसके बाद किसी विधायक की कम प्रतिष्ठा हो, नहीं, सबकी बराबर प्रतिष्ठा है, लेकिन उनका पद ज्यादा बड़ा है, ओहदा ज्यादा बड़ा है, इसलिए सब लोग उसे, उन्हें सम्मान देते हैं और देना भी चाहिए। तो मित्रों, प्रतिष्ठा जितनी ही हमारी है उतनी ही हमारे बेटे की भी है, उतनी हमारे बाप की भी है। तो संविधान की नजर में प्रतिष्ठा सबकी बराबर है और अवसर भी सबको बराबर है, चाहे जैसे भी लोग। तो हमारे मूल तत्व हो गए एक दो तीन, और यानी इस मूल तत्व को याद करना, ये क्रम से लगाने के लिए कभी कभार आया था संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य। और दूसरा क्या है, ये हमारे न्याय कितने तरीके के, तीन तरीके के, सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक। स्वतंत्रता कितने तरीके की, पांच तरीके की, विचारों की स्वतंत्रता, व्यक्ति स्वतंत्रता और विश्वास की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता, उपासना की स्वतंत्रता। इन्हीं को हम संविधान के अंदर जाके डीपली पढ़ते हैं और कुछ नहीं है। समता कितनी है, प्रतिष्ठा और अवसर की समता है, समानता है प्रतिष्ठा और अवसर की। ये कुछ मूल चीजें थी, ये देख लिए। देखिए अब क्या है, अगली चीज है वो हम देखते हैं। अगली चीज है कि उद्देश्य प्रस्ताव, यानी इसके लिए उद्देश्य प्रस्ताव एक रखा था जिन्हें हमें नेहरू जी ने रखा था, उद्देश्य का प्रस्ताव, जिसे हम उद्देश्य का प्रस्ताव कहते हैं, उद्देश्य का प्रस्ताव। देखिए उद्देश्य का प्रस्ताव कब रखा गया था, यानी कब प्रस्तुत हुआ था, तो ये हुआ था 13 दिसंबर 1946 को। नेहरू जी ने संविधान के सामने, संविधान सभा के सामने 13 दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव सामने रखा था। किसने रखा था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। यानी हम डायरेक्ट नेहरू लिखे दे रहे, थोड़ी जगह कम है, बुरा ना मानना, नेहरू ने। उसके बाद इस उद्देश्य प्रस्ताव को कब अंगीकार किया गया, यानी प्रस्तावना को कब अंगीकार एक तरीका से किया गया, वो 22 जनवरी 1947, 22 जनवरी 1947। मित्रों एक चीज ध्यान रखना है, हमारे संविधान को अंगीकृत किया गया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, लेकिन उद्देश्य का प्रस्ताव को जो अंगीकृत किया गया है, अंगीकृत यहाँ पे आप लिख लेना, अंगीकृत, तो 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को ये क्वेश्चन आया हुआ है पीसीएस में, इसीलिए हमने ये लिखा है। और उसके बाद उद्देश्य का प्रस्ताव किसने पढ़ी थी? ये नेहरू जी ने। और ये कब पढ़ी थी? 19 दिसंबर 1946 पे संविधान सभा के सामने। ये बहुत ही मोस्टली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी आप थोड़ा सा ध्यान दें। उसके बाद एक चीज और आती है, हमारे संविधान में बदलाव भी हुए हैं, और बदलाव संविधान के अंदर ही नहीं हुए हैं, इसमें भी हुए हैं, प्रस्तावना, प्रस्तावना में भी बदलाव हुए हैं। जैसे उद्देशिका में बदलाव किया गया, सर्वप्रथम बदलाव हुआ था बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। कब? बयालीसवें संविधान संशोधन, लिख लेना इसे बढ़िया से भैया, संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा शामिल। देखिए एक कई सालों तक चला तो कुछ ऐसा महसूस हुआ कि इसमें कुछ बदलाव किया जाए जो कि फिट नहीं बैठ रहा है। तो 1976 में बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, उसके अंतर्गत जैसे हम लघु संविधान भी, बयालीसवें संविधान संशोधन को लघु संविधान भी कहते हैं, और 1935 जो अधिनियम था उसे भी जो है मिनी कॉन्स्टिट्यूएंट कहते हैं, उसमें ज्यादा अनुच्छेद है इसलिए उसको कहते हैं। लेकिन ये बयालीसवें संविधान संशोधन जो किया गया इसको लघु संविधान की व्याख्या दी गई थी। तो इसमें कुछ तीन शब्द जोड़े गए थे, समाजवादी, अखंडता और पंथ निरपेक्ष। यह है समाजवादी, अखंडता और पंथ निरपेक्ष। ये तीन शब्द संविधान संशोधन अधिनियम बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के अंतर्गत जोड़े गए थे उन्नीस सौ छिहत्तर में। क्या? समाजवादी, अखंडता और पंथ निरपेक्ष, ये हमारी मूल है, मूल उद्देश्य का है। उसके बाद संशोधन हुआ तो ये तीन शब्द जोड़े गए थे। ये क्वेश्चन एक्चुअली कई बार आ चुका है। उसके बाद इससे संबंधित कुछ ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने इसे स्वीकार किया कि नहीं किया कि इसमें बदलाव हो सकता है या नहीं हो सकता है। हाँ मित्रों, इसमें दो वाद ऐसे थे, यानी वाद मतलब कानून के जैसे कोई किसी पे कानून कर देता है, दायर कर देता है, याचिका दायर करता है, तब वाद चलते हैं, प्रक्रिया चलती है, कानूनी प्रक्रिया, उसको हम वाद कहते हैं। जैसे स्वीकृत सबसे पहले उन्होंने किया था बॉम्बई, बॉम्बई नाम के एक व्यक्ति थे जिन्होंने एक याचिका डाली थी कि इसको आ, ये अंग है या नहीं है उसकी विचारधारा के ऊपर। तो बॉम्बई बनाम union of India, union of India के खिलाफ पड़ी थी, ये लड़ाई हुई थी बाद में, तब उन्होंने धारणा प्रस्तुत की थी। एक तो ये हो गया क्वेश्चन, और दूसरा था केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, इसके अंतर्गत उद्देशिका को संविधान का भाग स्वीकार कर लिया गया था। अब अस्वीकार कब किया गया? दो बार स्वीकार किया गया, सिर्फ हमें ये याद कर लेना अस्वीकार कब किया गया था, बेरूबारी वाद में। बेरूबारी वाद एक हुआ था, बेरूबारी नाम के जो थे उनके जब वाद हुआ था उसमें अस्वीकृत कर दिया गया था। ये कहा गया था कि ये जो प्रस्तावना है वो संविधान का भाग नहीं मानी जाएगी। लेकिन दो बार, एक बॉम्बई बनाम यूनियन ऑफ इंडिया और एक केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, इनमें स्वीकृत किया गया था। तो विश्वास है, हमें पूरा विश्वास है कि आप लोगों को समझ में आया होगा। अब इसमें कुछ क्वेश्चंस और बनते हैं जो सीधे सीधे आए भी हैं। संविधान की आत्मा इसको किसने कहा, यानी संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? उद्देशिका को, यानी प्रस्तावना को। संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? प्रस्तावना को। नोट करते जाएं, संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? तो उत्तर है उद्देशिका अथवा प्रस्तावना या preamble, यानी तीनों एक एक नाम है। उसके बाद संविधान उद्देशिका या प्रस्तावना को राजनैतिक जन्मपत्री किसने कहा, यानी कि प्रस्तावना को राजनैतिक जन्मपत्री किसने कहा? तो ये के एम मुंशी थे। ये भी कई बार प्रश्न आया है, यानी कि उद्देशिका है या अथवा प्रस्तावना लिख के आ जाए, ये यहां से समझ लो कि उद्देशिका लिखा हो प्रस्तावना लिखो, एक ही चीज है ये। तो उद्देशिका को राजनैतिक जन्मपत्री किसने कहा? तो ये के एम मुंशी थे। अंबेडकर ने अनुच्छेद 22 को संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा कहा है। संविधान की आत्मा इसको नहीं कहा है अंबेडकर जी ने, माननीय अंबेडकर जी ने इसको संविधान की आत्मा नहीं कहा है, उन्होंने संविधान की आत्मा अनुच्छेद 32 को कहा है। अनुच्छेद 32 है संवैधानिक उपचारों के अधिकार, संवैधानिक उपचारों के अधिकार, यानी जब कोई हम फंस जाते हैं उसको कैसे उपचार कर सकते हैं, उससे संबंधित वो बत्तीस अनुच्छेद है, उसको उन्होंने संवैधानिक आत्मा कहा है।
उन्होंने संविधान को पवित्र दस्तावेज कहा है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान को पवित्र दस्तावेज कहा है। ये चार पांच जो क्वेश्चंस हैं ये वेरी मोस्टली इंपॉर्टेंट है, आपने हमेशा देखे। और मित्रों ये वीडियो कैसा लगा आप लाइक अवश्य करें और हो सके तो कमेंट भी करें। जय हिंद दोस्तों, जय संविधान।